आज हम यह beautiful triangular lace सीखेंगे इससे पहले हमने different triangle सीखे थे यह net वाले triangle है और इसको simple ऐसे plane भी बना सकते है और multi colors में भी बना सकते है और beads के साथ भी बना सकते है और crystal के साथ तो हम gradually सारी technique सीखेंगे तो सबसे पहले यह thread मैंने लिया है anchor का thread है cotton thread इसे attach करेगे starting point में बहुत simple technique से सीखेंगे इसमें picots भी बनाने की ज़रूरत नहीं होती है यह thread attach होके है अब एक single stitch लेंगे देख सकते हैं thread right side में है single stitch बनाने के बाद यह first stitch हुआ है तो यह first stitch में needle को रखते हुए यह loop को left में रखेगे और एक reverse stitch इसके उपर बनाएंगे यह left से right गए थे तो इस तरह से हमने thread रखा था तो यह rule हमेशायद रखना है यह stitch बनाने के लिए left से right जाएगे तो loop इस side रहेगा और अब यह right point पे आ गया है तो right से left में जाने के लिए loop हमेशा इस तरह से right side पे रहता है तो इस तरह रखे और यह one reverse stitch बनाए है अब इसे fabric में attach कर देंगे थोड़ा सा distance maintain करते हुए attach करने के लिए right side में loop रखते है यह attach हो गया अब हमारे पास कितनी spaces है हम count करेंगे अब हम left में आ गया है left से फिर से right की तरफ जाएगे तो यह one space यह two space सबसे पहले हमने one stitch बनाए है reverse अब two बनेंगे यह जो base वाला space है इसमें left से जा रहे है इसलिए loop इस तरह से रखे left में one stitch यह left से right में ही जा रहे हैं तो two stitch यह second stitch अब हम यह top पर पहुच गए हम right side में आ गए है तो right side के लिए loop right side में तो यह two holes है two left से बनाएंगे अब two right से बनाएंगे one, two यह जो holes है इसमें रखते है right से पहले one और यह right से ही two एक बर यह pattern समझ जाएगा तो बहुत easily आप कितने भी बड़े कितने भी बड़े size का triangle बना सकते है अब यह base के पास पहुच गए two right से बनाते हुए अब यह इसकी size के accordingly इसे attach करेगे fabric पे यह right side में रखते हुआ attach करते हैं हमेशा यह attach हो गया अब spaces count करेगे तो आपको समझ जाएगा पहले one थी फिर two थी अब three हो गई है यह जो fabric पे यह one space और यह पहले की two spaces अब यह left है left से right में जाएगे तो यह first space में रखेंगे one left से ही जा रहे हैं तो loop left में ही है यह second space आ गई two और यह last space third space इस तरह से तो यह three stitches हो गए जो left से right गए दे अब right से left भी three stitches ही आएगे पर loop हमें right side में रखना है क्योंके हम right to left जा रहे है one two three इस तरह से और जब भी हम base के पास पहुचते हैं फैब्रिक के नजदी तो हमें single stitch बनाते वे इसे attach कर देना है और एक जो space है वो increase हो जाएगी और यह देख सकते के ट्राइंगल कितना beautiful लग रहा है तो अपने हिजाब से कितना भी बड़ा ट्राइंगल बना सकते यह रूल क अब यह base बन गया फिर हम काउंट करेंगे कितनी space थी 1,2,3 और यह अब हमने fourth बना दिये अब fourth spaces में work करना है left to right जाएगे और loop left side में one, two, three, four तो जितने spaces हम left से right में गेते तो four spaces अब नीचे आएगे right to left जाते वे तो loop इस side है right में one, two, three, four अब इसे भी हम fabric में attach कर देगे इस तरह से तो यह four stitches का मैंने triangle बनाया है अब five, six, seven कितना भी बड़ा बना सकते हैं सेम रूल को follow करेंगे जैसे ही foundation बेस पर आ जाते हैं तो single stitch बनाएंगे और फिर ऐसे ही एक-एक size increase होते जाएगी एक-एक hole और इसी तरह triangle बनते जाएगा तो यह four वाले मैंने बनाया है और इसके बाद हम सीखेंगे कि यह size को बड़ी कैसे करते हैं और इसमें design के variations कितने हैं इसमें beats कैसे add करते है crystal कैसे add करते हैं यह मेरे आने वाले वीडियो में आप देख सकते हैं